Hello everyone, welcome back, welcome to Eye Caretaker. I am Doctor Deepak Thakur, consultant optometrist. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्या SMOKING हमारी आंखों पर नेगेटिव इफेक्ट डालती है। तो SMOKING जैसा कि आपको पता है हमारी पूरी बॉडी पर ही नेगेटिव इफेक्ट डालती है। एक रिसर्च में ये भी बताया गया है कि एक सिगरेट आपकी लाइफ के 13 मिनट, 13 टू 14 मिनट कम करती है। तो अगर आप दिन की 10 सिगरेट पीते हैं तो आपकी लाइफ के 130 मिनट टू 140 मिनट कम हो जाते हैं। तो अगर हम बात करें आँख की कि SMOKING आँखों पे क्या नेगेटिव इफेक्ट डालती है, या फिर बहुत लोग सोचते हैं कि SMOKING आँखों पर कोई नेगेटिव इफेक्ट नहीं डालती, सिर्फ जो इफेक्ट डालती है वो हमारे लंग्स पर डालती है, क्योंकि हर रैपर पे लिखा होता है, छपा होता है कि SMOKING कॉज कैंसर। SMOKING से होने वाली सबसे बड़ी बीमारी है एज रिलेटेड मैक्यूलर डिजनरेशन। इस बीमारी के अंदर क्या होता है, आपकी आंख के अंदर पर्दा होता है, पर्दे का जो मेन पार्ट होता है जहां पे जाके हमारी लाइट टकराती है उसको बोलते हैं मैक्यूला। तो ये SMOKING की वजह से एज रिलेटेड मैक्यूलर डिजनरेशन होने लग जाता है और आपका जो मैक्यूला होता है वो डिजनरेट होना स्टार्ट कर देता है। और अगर मैक्यूला डिजनरेट होना स्टार्ट कर दिया और एक बार पूरा डिजनरेट हो गया तो वो फिर से ठीक नहीं किया जा सकता। साथ में डायबिटीज़ वाले पेशेंट्स की बात करें, जिन लोगों को शुगर है उनके लिए तो SMOKING और ज़्यादा खतरनाक है कि शुगर वाले पेशेंट्स को पहले ही डायबिटिक रेटिनोपैथी होने के चांसेस होते हैं, मतलब आंख के पर्दे के अंदर खून आना, पर्दे में सूजन आना, इन सारी बीमारियों के चांस होते हैं। अगर आप शुगर के साथ साथ आप SMOKING भी करते हैं रेगुलर बेसिस पे तो आपकी आंख की नज़र जाने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। साथ में आपकी जो डायबिटिक रेटिनोपैथी होने के चांसेस हैं वो भी बढ़ जाते हैं, आपकी आंख की नज़र हो सकता है धीरे धीरे कम हो जाए। साथ में जो लोग SMOKING बहुत ज़्यादा करते हैं उनकी आंखों में ड्राइनेस होने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा होते हैं। जैसे कि आजकल पहले ही लोगों का जो लाइफस्टाइल है वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो गया है, उनको लैपटॉप पे काम होता है, फ़ोन पे काम होता है, साथ में बाहर जब वो ड्राइव करते हैं तो डायरेक्ट हवा उनकी आंखों में लगती है। अगर आप SMOKING करते हैं तो आपकी आंख में ड्राइनेस होने के चांस उससे भी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अगर ट्रीटमेंट की बात करें तो ड्राइनेस के लिए हम लोग लुब्रिकेटिंग आई ड्रॉप्स चला के आपकी आंख की ड्राइनेस को बहुत हद तक ठीक कर सकते हैं। डायबिटिक रेटिनोपैथी के अंदर हम लोग आपकी आंख के अंदर इंजेक्शन देते हैं जिससे डायबिटिक रेटिनोपैथी को बहुत हद तक कंट्रोल किया जा सकता है। अगर हम बात करें ARMD, जो पहली बीमारी मैंने बताई थी एज रिलेटेड मैक्यूलर डिजनरेशन, इसको रोकना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, बहुत ही ज़्यादा खतरनाक बीमारी है। So thank you for watching my video, please like and subscribe.